हेलो माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप लोग? आई होप कि आप सब लोग बढ़िया हैं, भले चंगे हैं। मैं भी बढ़िया हूँ एंड आप लोगों से एक अपडेट शेयर करनी थी। मैंने इंस्टाग्राम पे एक नया पेज क्रिएट किया है, Kiran Shahpuri एकेडमी, और ये पेज स्पेसिफिकली उन लोगों के लिए है जो टैरो सीखने में इंटरेस्टेड हैं, टैरो में अपना करियर बनाने में इंटरेस्टेड हैं। तो ज़रूर इस पेज को फॉलो करें क्योंकि इसमें बहुत सारी चीज़ें related and connected to learning tarot I will be sharing, exclusive tips, insights, upcoming workshop. इसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। हेलो एवरीवन, मैं हूं Kiran Shahpuri और ये है आप लोगों के लिए September 2024 की लव टैरो रीडिंग। तो अगर आप जानना चाहते हैं कि September मंथ में आपके Partner की क्या एनर्जीज होंगी, आप क्या महसूस करेंगे, आप दोनों के बीच में September मंथ में क्या रहेगा, कौन सी छोटी-छोटी सी बातें हैं जिनका ख्याल रख के आप September मंथ की एनर्जीज को बदल सकते हैं, अपनी लव लाइफ को बेहतर कर सकते हैं, तो ये रीडिंग आपके लिए है। और इस रीडिंग को आप किसी भी साइन के हिसाब से देख सकते हैं, फिर चाहे वो आपका लगन हो, नाम के हिसाब से राशि हो, आपका मून साइन हो या फिर आपका सन साइन हो। तो चलिए जी शुरू करते हैं September 2024 की लव टैरो रीडिंग। चलिए लिब्रास, आप लोगों के लिए देखें कि September 2024 में आपकी लव लाइफ में क्या हो रहा है। मेरे पास यहाँ पे तीन सेट ऑफ कार्ड्स हैं। फर्स्ट सेट ऑफ कार्ड्स में हम आपकी एनर्जीज देखेंगे, सेकंड सेट ऑफ कार्ड्स में आपके Partner की एनर्जीज देखेंगे and third set of cards में हम देखेंगे कि फाइनली September मंथ में क्या हो रहा है। तो आपसे शुरू करते हैं और आपके लिए यहाँ पे सबसे पहले कार्ड्स हैं Ace of Cups and Ace of Pentacles. ये दोनों ही एसेस के कार्ड्स हैं। एसेस टैरो में नई बिगनिंग की बात करते हैं, तो कुछ ऐसा ही कुछ टाइम से या फिर September स्टार्टिंग में, September मंथ में आप चाहते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए ये जनरल रीडिंग है तो ये नई बिगनिंग सब लिब्रास के लिए डिफर करेगी। डीपर लेवल के लिए यहाँ पे इनफिडिलिटी का भी कार्ड है, तो कहीं लॉयल्टी को लेकर भी कुछ इश्यूज रह रहे हैं। या तो आप अपने Partner के अलावा किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं या फिर Partner की लॉयल्टी को आप क्वेश्चन कर रहे हैं, आपको उन पर डाउट हो रहा है, पता नहीं वो कितने लॉयल हैं। और देखिए इसी हिसाब से नई बिगनिंग भी डिपेंड करेगी। फॉर एग्जाम्पल अगर आप अपने Partner की लॉयल्टी पे शक कर रहे हैं तो हो सकता है आपको ऐसा लगे कि भाई जहाँ से आपको एक लॉयल लव मिले आप वहाँ शुरुआत करें, और अगर आप Partner के अलावा किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं तो हो सकता है कि उनके साथ एक नई बिगनिंग आप चाह रहे हैं। तो फिर से मैं कहूँगी ये जनरल रीडिंग है, सिचुएशन सर्कमस्टांसेस सबके लिए डिफर करेंगे, लेकिन यहाँ पर इन जनरल के लिए एस ऑफ कप्स का कार्ड कहता है कि आप अपने Partner के लिए या फिर अगर किसी और की तरफ अट्रैक्ट हो रहे हैं तो उनके लिए बहुत एक लव, केयर, प्यार, मोहब्बत महसूस कर रहे हैं, मैरिज चाहते हुए दिख रहे हैं, कहीं एंगेजमेंट चाहते हुए दिख रहे हैं, लॉन्ग टर्म चाहते हुए दिख रहे हैं, हमेशा के लिए जिनके लिए भी आप लव फील कर रहे हैं उनका साथ चाहते हुए दिख रहे हैं। एंड एस ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है आप कॉन्क्रीट लेवल पे you know इस Relationship को चाह रहे हैं। होता है ना कभी-कभी सिर्फ बातें कर रहे हैं, सिर्फ लव एक्सप्रेस कर रहे हैं या फिर सिर्फ ख्वाब देख रहे हैं, तो उस तरीके से नहीं, आप रियल वर्ल्ड में, रियलिटी में इस Relationship को चाहते हुए दिख रहे हैं। डीपर लेवल के लिए प्रिटेंडिंग का कार्ड कहता है शायद आप ट्रू इमोशंस, ट्रू फीलिंग्स अपनी नहीं अपने Partner के साथ हैं जिनको, जिनके लिए आप लव महसूस कर रहे हैं, उनको एक्सप्रेस कर रहे हैं। कहीं you know आपके मन में कुछ और है, आप कह कुछ और रहे हैं, आप महसूस कुछ और कर रहे हैं और आप दिखा कुछ और रहे हैं, तो कहीं एक अगेन प्रिटेंडिंग वाली एनर्जीज हैं जो रियल में आप फील कर रहे हैं, जो रियल में आपके मन में चल रहा है, शायद वो आप नहीं दिखा रहे हैं। और इसीलिए यहाँ पर अदरवाइज भी टेन ऑफ वॉन्ड्स का कार्ड कहता है कि एंड September में आप एक प्रेशर महसूस कर रहे हैं, आप एक बर्डन महसूस कर रहे हैं, आपको ऐसे लग रहा है कि आपने बहुत सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ अपने ऊपर ले ली हैं, आप बहुत ज़्यादा ही you know अपने Partner को दे रहे हैं या इस Relationship में दे रहे हैं। और डीपर लेवल के लिए ड्रामा एंड क्योस का कार्ड कहता है कि कुछ you know एक जेलेसी, इश्यूज, मसले आप दोनों के बीच में रह रहे हैं, या फिर आप किसी भी तरीके की कंफ्यूजन, किसी भी तरीके का क्योस, किसी भी तरीके की एक मेंटल टेंशन या फिर you know एक स्ट्रेस महसूस कर रहे हैं। अब देखिए ये मंथली रीडिंग है, मंथली रीडिंग में भी यहाँ पर मैं एंड September की बात कर रही हूँ, तो बहुत बड़ा कोई इशू नहीं रहेगा, बहुत बड़ा कोई मसला नहीं रहेगा। And most of the times जब हम मेंटली किसी चीज़ को लेकर स्ट्रेस्ड होते हैं तो वो हमारे ही माइंड की क्रिएशन होती है, यानी कि जो भी एक्सटर्नल फ्रंट पे बात है बड़ी या छोटी, उसको हमने अपने माइंड में बहुत बड़ा बनाया हुआ है। और इस चीज़ को अगर आप चेक करके करेक्ट करेंगे तो ये जो टेंशन है आपकी किसी लेवल पे कम होएगी। तो मैं आपको एक तरीके से ये कहना चाह रही हूँ, आप परेशान ना हो, थोड़ा सा अपने माइंडसेट को बदलें, थोड़ा सा अपने माइंड को पॉजिटिव करें। ऐसा करेंगे तो एंड September में जो यहाँ पर कार्ड्स कह रहे हैं कि कंफ्यूजन रह सकती है, इश्यूज रह सकते हैं, आप थोड़ा सा you know एक प्रेशर महसूस कर सकते हैं, उसको आप कम कर पाएंगे। और अब देखते हैं कि आपके Partner की क्या एनर्जीज हैं। तो आपके Partner के लिए देखिए सबसे पहला कार्ड है यूनियन। वो आपके साथ यूनियन चाहते हुए दिख रहे हैं। अब देखिए यहाँ पे यूनियन सब लिब्रास के Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ लिब्रास के Partner के लिए सिंपली हो सकता है कि आपसे मिलना चाह रहे हैं, आपसे फिजिकल लेवल पे या फिर मेंटल इमोशनल लेवल पे कनेक्ट करना चाह रहे हैं। कुछ लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है आपके साथ फिजिकल इंटीमेसी चाह रहे हैं। कुछ लिब्रास के Partner के लिए हो सकता है आपके साथ मैरिज चाह रहे हैं, एंगेजमेंट चाह रहे हैं, हमेशा के लिए आपका साथ चाह रहे हैं। और कहीं इसी डायरेक्शन में बहुत तेज़ी से वो एक्शन इनिशिएटिव्स भी लेते हुए दिख रहे हैं।
और कहीं बहुत तेज़ी से अगेन मैं कहूँगी इस Relationship में आगे बढ़ना चाह रहे हैं, जिस भी तरीके का वो यूनियन चाह रहे हैं स्पीड से उस डायरेक्शन में बढ़ते हुए दिख रहे हैं, या फिर से कहूँगी एक्शन इनिशिएटिव्स लेते हुए दिख रहे हैं। अगर ये लॉन्ग डिस्टेंस Relationship है तो वो ट्रैवल करना चाह रहे हैं, कर रहे हैं, या फिर ट्रैवल से रिलेटेड प्लानिंग कर रहे हैं। और यहाँ पे देखिए पैशन का कार्ड भी बहुत ज़बरदस्त एक पैशनेट एनर्जीज की बात करता है। इस कार्ड में लिखा हुआ है not getting enough of you, तो कहीं उनको ऐसे लग रहा है कि जितना भी वो आपसे कनेक्ट कर पा रहे हैं उनका कहीं मन सेटिस्फाइड नहीं हो रहा, उनको और ज़्यादा मिलने की चाह हो रही है, और ज़्यादा आपसे मिलने की क्रेविंग हो रही है, डिज़ायर हो रही है। एंड कहीं एंड सॉरी मिड September के लिए नाइट ऑफ सोर्ड्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि तेज़ी से आगे बढ़ना तो चाह रहे हैं लेकिन उस तरीके से बढ़ नहीं पा रहे हैं। और अगर हम आपकी एनर्जीज देखें तो एंड September में आप थोड़ा सा एक प्रेशर महसूस कर रहे हैं, एक कन्फ्यूजन भी महसूस कर रहे हैं और हो सकता है इसी वजह से वो भी कंफ्यूज हो रहे हैं या उनके पर्सनल फ्रंट में कोई चीज़ हो रही है या उनका ही स्टेट ऑफ माइंड है। तो यहाँ पर देखिए हमने स्टार्टिंग September में देखा कि बहुत तेज़ी से इस Relationship में आगे बढ़ना चाह रहे हैं और कहीं देखिए नाइट ऑफ सोर्ड्स का कार्ड भी स्पीड की बात करता है, बहुत तेज़ी से आगे बढ़ने की बात करता है, ये कार्ड रिवर्स है तो उस तरीके से वो आगे नहीं बढ़ पा रहे हैं। बहुत जो भी कंफ्यूजन है उसको क्लियर करते हुए क्लैरिटी के साथ चीज़ों को डील करना चाह रहे हैं, लेकिन उतनी क्लैरिटी से चीज़ों को नहीं डील कर पा रहे हैं। तो देखिए मिड September में वो कुछ इश्यूज मसले इस Relationship से रिलेटेड, आपसे रिलेटेड या उनके पर्सनल फ्रंट में कोई चीज़ हो सकती है उससे रिलेटेड महसूस कर रहे हैं, लेकिन फिर भी गिव अप नहीं करते हुए दिख रहे हैं। एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव लेते हुए दिख रहे हैं इस Relationship के लिए, आपके लिए। काफ़ी चैलेंजेस उनको फेस करने पड़ सकते हैं अपने लेवल पे, अपने you know माहौल के हिसाब से, जो उनका फैमिली का एनवायरनमेंट है, घर का एनवायरनमेंट है, या जिस भी रिलीजन को वो बिलोंग करते हैं, या कोई भी चीज़ हो सकती है। देखिए ये जनरल रीडिंग है तो मैं स्पेसिफिकली नहीं बोल सकती कि क्या वो चैलेंज फेस कर रहे हैं, लेकिन जो भी चैलेंजेस उनको हैं वो उनसे घबरा नहीं रहे हैं या फिर ये चैलेंजेस उनको रोक नहीं पा रहे हैं। वो इन चैलेंजेस को अपफ्रंट होके बहुत ही करेजियसली फेस कर रहे हैं, एक्स्ट्रा एफर्ट, एक्स्ट्रा इनिशिएटिव ले रहे हैं, किसी भी चीज़ से घबरा नहीं रहे हैं, डर नहीं रहे हैं और कहीं गिव अप भी नहीं करते हुए दिख रहे हैं। हालांकि मन ही मन मेंटल हेल्थ का कार्ड कहता है बहुत ज़्यादा एक टेंशन उनको हो रही है, स्ट्रेस उनको हो रहा है, कहीं उनकी मेंटल हेल्थ भी इफ़ेक्ट हो रही है। अब देखिए जाहिर सी बात है बहुत तेज़ी से आगे बढ़ना चाह रहे हैं, कुछ इश्यूज़ मसले आ रहे हैं और उस तरीके से नहीं बढ़ पा रहे हैं और अपनी तरफ से एफर्ट तो सरफेस लेवल पे कर रहे हैं, लेकिन मन ही मन काफ़ी परेशान होते हुए दिख रहे हैं या फिर ये सब चीज़ें उनको परेशान करते हुए दिख रही हैं। अब देखते हैं कि September मंथ में क्या हो रहा है। तो देखिए September स्टार्टिंग के लिए नाइन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड कहता है कि कुछ इश्यूज मसले हैं।
और देखिए आपके लिए भी मैंने देखा कि आप कहीं you know कुछ चीज़ों को प्रिटेंड कर रहे हैं, लॉयल्टी या तो Partner की डाउट कर रहे हैं, आपकी लॉयल्टी ही क्वेश्चन मार्क है और Partner भी कुछ चैलेंजेस फेस कर रहे हैं, तो हो सकता है कि इन्हीं सब चीज़ों की वजह से Relationship पे असर पड़ रहा है और इश्यूज़ मसले रह रहे हैं, किसी चीज़ की फ़िक्र चिंता हो रही है। एंड देखिए मिड September के लिए फोर ऑफ पेंटिकल्स का कार्ड कहता है कि बहुत टाइटली किसी चीज़ को आप दोनों या आप दोनों में से किसी एक ने पकड़ा हुआ है। अब देखिए ये भी सब लिब्राज और उनके Partner के लिए डिफर करेगा। कुछ के लिए सिंपली हो सकता है कि इस Relationship को टाइटली पकड़ा हुआ है, जो भी इश्यूज़ हैं, जो भी मसले हैं, इस Relationship को नहीं let go करने देना चाह रहे हैं आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक, और इश्यूज़ और मसलों के होते हुए भी एक दूसरे को बहुत टाइटली पकड़ा हुआ है। कुछ के लिए हो सकता है कि कोई बात Partner की बुरी लग गई और उसको बहुत टाइटली पकड़ा हुआ है। कुछ के लिए कोई बिलीफ सिस्टम हो सकता है, थिंकिंग हो सकती है जिसको बहुत टाइटली पकड़ा हुआ है। तो देखिए कहीं थोड़े से रिजिड हो रहे हैं, फिक्सेटेड हो रहे हैं, कुछ के लिए ऑब्सेसिव हो रहे हैं, कुछ के लिए let go नहीं कर पा रहे हैं कुछ चीज़ों को, और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी आइसोलेटेड का कार्ड कहता है कि मन ही मन थोड़ा सा उदास फील कर रहे हैं, एक अकेलापन महसूस कर रहे हैं, और इसीलिए या फिर अदरवाइज़ भी देखिए एंड September के लिए फोर ऑफ कप्स रिवर्स का कार्ड कहता है कि एंथुजियाज्म, एक्साइटमेंट इस Relationship में मिसिंग है, कहीं एक बोर्डम है, कहीं एक मोनोटनी है, कहीं इमोशनली बहुत ग्रेट आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं फील कर रहे हैं, इमोशनली लो फील कर रहे हैं। और इल्यूजन का कार्ड कहता है things are not what they seem. तो जो रियलिटी है उसको आप दोनों या आप दोनों में से कोई एक नहीं देख पा रहे हैं। अपने अपने माइंड में जो एक इमेज बना ली है, जो एक पिक्चर बना ली है, जो सोच लिया है दूसरे जन के बारे में या Relationship के बारे में, उसी हिसाब से चीज़ों को डील कर रहे हैं, या फिर जैसा आप समझ रहे हैं, जो आप एक्सपेक्ट कर रहे हैं, वैसी चीज़ें नहीं हैं। तो आपकी सिचुएशन है, आप बेहतर समझ पाएंगे। लेकिन देखिए छोटे से छोटे मोटे इश्यूज मसले हैं और टैरो गाइडेंस के लिए होता है। इस रीडिंग को देखकर आपने परेशान नहीं होना है। इस रीडिंग से कैसे you know आप गाइडेंस लेके, एडवाइस लेके अपने Relationship को September मंथ में बेहतर कर सकते हैं, आपने उस पर फोकस करना है। तो बहुत सारी चीज़ें हैं। देखिए एक इनफिडिलिटी है तो यहाँ पर लॉयल्टी क्वेश्चन मार्क है, तो इस चीज़ को आप रिजॉल्व करें। अगर आपको डाउट है तो आप अपने Partner से बात करके इस चीज़ को क्लियर करें। अगर आप ऐसा कुछ महसूस कर रहे हैं तो आप अपने एंड पे चीज़ों को you know clear करें अपने माइंड से। और Partner अगर कुछ भी चैलेंजेस फेस कर रहे हैं तो कैसे आप उनको सपोर्ट कर सकते हैं, उस पर फोकस करते हैं। एक एंथुजियाज्म लेकर आते हैं, एक्साइटमेंट लेकर आते हैं।
जिन चीज़ों को लेट गो करने की ज़रूरत है उनको लेट गो करते हैं, एक बैलेंस लेकर आते हैं, तो आप September मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर पाएंगे। और देखिए यहाँ पर इल्यूजन एंड प्रिटेंडिंग के कार्ड कहीं सिमिलर सी एनर्जीज़ की बात करते हैं कि जो दिख रहा है वो है नहीं, जो है वो दिख नहीं रहा है। तो इस चीज़ को भी आप क्लियर करते हैं, ये जो इल्यूजन है, भ्रम है, इसको भी कहीं रिजॉल्व करते हैं तो भी आप September मंथ की एनर्जीज़ को बेहतर कर पाएंगे। तो ये था Libras आप लोगों के लिए September 2024 की Love Tarot Reading। और अगर ये रीडिंग आपके साथ रेजोनेट करी है, आपको आपके सवालों का जवाब मिला है, तो ज़रूर मुझे नीचे कमेंट सेक्शन पे बताएं।